आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस स्टॉक के बारे में। ओवरऑल हमने इससे पहले देखा था कि मर्जर की न्यूज़ एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक की रिलीज हुई थी। उसके बाद किस प्रकार से एचडीएफसी बैंक अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 12 से 15 परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होते हुए दिखा है। इस समय न्यूज़ रिलायंस में है और न्यूज़ ये है कि रिलायंस का डीमर्जर हो रहा है जियो के साथ, जिसके बाद ये एक शार्प सेलिंग इस स्टॉक में मोर देन सेवन परसेंट तक का दिखा। इस समय देखेंगे तो टू परसेंट के आसपास की रिकवरी होते हुए दिखी है। इस स्टॉक में जो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था वो लगभग 2480 के आसपास का था, उस सपोर्ट को ब्रेक किया और नेक्स्ट सपोर्ट 2375 पे ये स्टॉक सपोर्ट को रिस्पेक्ट करा, फिर वहां से एक पुल बैक दिख रहा है। इस समय शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस स्टॉक में लॉन्ग करने से बचे, बाय ऑन डिप्स करने की गलती नहीं करे। मैक्सिमम डाउन ट्रेंड इस स्टॉक में इन वर्स्ट सिनेरियो 2180 2100 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। इस स्टॉक में सेफ ट्रेडर तभी लॉन्ग करे जब ये स्टॉक 2580 2600 के ऊपर सस्टेन करता है। तब तक के लिए मेरा व्यू इस स्टॉक को लेकर के निगेटिव है।